Good morning all of you. मैं डॉक्टर सुरजीत आपका आपके Learno पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों आइए यहाँ पर क्लास टू की बात करेंगे। ये दूसरा लेक्चर है। इसके पहले एक लेक्चर छत्तीसगढ़ का सामान्य परिचय पहले ही अपलोड किया जा चुका है, आप लोग उस लेक्चर को जरूर देखें। और जो बच्चे ज्वाइन अभी तक नहीं किए हैं वो ज्वाइन जरूर कर लें, क्योंकि यह फ्री क्लासेस का लास्ट लेक्चर है। इसके बाद जो है सिर्फ पेड जो मेंबर्स हैं उन्हीं को मिलेगी क्लास और टेस्ट सीरीज। तो आप जो भी ज्वाइन नहीं किया जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। चलिए यहाँ पर बात करते हैं cgpsc assistant professor paid batch Learno के द्वारा यह लेक्चर दो है। पहला लेक्चर आप लोग जरूर देखें। छत्तीसगढ़ को प्राचीन काल में कौशल, महाकौशल, दक्षिण कौशल और दंडकारण्य के नाम से जाना जाता था। ठीक है, इसका उल्लेख रामायण महाभारत में भी मिलता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कब किया गया था? एक हजार चार सौ सत्तानवे ईस्वी। ठीक है, एक हजार चार सौ सत्तानवे ईस्वी में छत्तीसगढ़ शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया था। एक हजार चार सौ सत्तानवे ईस्वी में खैरागढ़ के राजा लक्ष्मण निधि राय के चरण कवि बलराम राव, इनका नाम याद रखिएगा, बलराम राव की रचना में पाया जाता है। ठीक है, प्रथम उल्लेख की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये प्रथम उल्लेख बलराम राव की रचना में पाया जाता है। इसके बाद दूसरी बार का प्रयोग सत्रह सौ छियालीस ईस्वी में, एक हजार सात सौ छियालीस ईस्वी में कवि कुल दिवाकर गोपाल मित्र की रचना, ठीक है, गोपाल मित्र की रचना खूब तमाशा में मिलता है। आप इस फैक्ट को भी बहुत याद रखें, क्योंकि यह chhattisgarh assistant professor TGT वहाँ के सेट, ठीक है, और वहाँ पर जो पीसीएस का एग्जाम होता है या वहाँ पर एसएससी लेवल का जो एग्जाम होता है, यह क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, तो आप जरूर ध्यान रखें। नेक्स्ट बात करेंगे वैदिक काल में यह भूभाग आर्यों और अनार्यों का समन्वयन स्थल था। ठीक है, समन्वयन का मतलब होता है दोनों का कोऑर्डिनेट वहां पर था, मतलब एक कंजक्शन बोल सकते हैं आप, दोनों को उभयनिष्ठ चीजें पाई जाती है। एक तरीके से हमारा, आप ये मान लीजिए मैंग्रोव वन होते हैं, ठीक है, तो मैंग्रोव वनों की खासियत हो जाती है स्थलीय क्वालिटियां भी पाई जाती है और समुद्री क्वालिटी भी वहां पर पाई जाती है। तो इसी प्रकार वैदिक काल में जो छत्तीसगढ़ है आर्यों और अनार्यों का समन्वयन स्थल था। आप लोग इस बात को ऐसे समझ लीजिए, छत्तीसगढ़ आज भी काफी जनजाति ट्राइब्स वहां पर रहती हैं। ठीक है, तो आप ऐसे भी समझिए आज भी वहां पर अनार्य लोग काफी हैं और आर्य लोग जब वहां पर इन्वेजन किए हैं, ठीक है, घुसपैठ या आक्रमण किए तो एक समन्वयन स्थल बनना जाहिर सी बात थी।
उस काल में, उस काल में आर्यों के शब्दों में भूभाग महाकालांतर के नाम से परिचित था। मतलब वैदिक काल में छत्तीसगढ़ को महाकालांतर के नाम से प्रसिद्ध था। ठीक है, महाकालांतर। क्वेश्चन आ सकता है वैदिक काल में छत्तीसगढ़ क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? तो बच्चों उत्तर हो जाएगा महाकालांतर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, वाल्मीकि रामायण में भी दो कौशल, उत्तर कौशल एवं दक्षिण कौशल का प्रयोग किया गया है। ठीक है, छठी शताब्दी ईस्वी ईसा पूर्व में संपूर्ण भारत, ईसा पूर्व ईसा पूर्व में संपूर्ण भारत में सोलह महाजनपद थे, जिनमें से एक चेदी था। और वैदिक साहित्य में वर्णित चेदी चेदी जनपद वर्तमान छत्तीसगढ़ ही है। इस अवधारणा की पुष्टि मौर्य काल से पूर्व के सिक्कों की प्राप्ति से होता है। ठीक है, अब आप लोग कमेंट करके बताइए सोलह महाजनपदों का उल्लेख किस बौद्ध साहित्य में और किस जैन साहित्य में उल्लेख किया गया है। आप लोग मैं रिपीट कर देता हूँ, सोलह महाजनपदों का उल्लेख किस बौद्ध साहित्य और किस जैन साहित्य में उल्लेख किया गया है, आप सभी लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताएँ। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। यहाँ विभिन्न वंशों या यथा नंद, मौर्य, सातवाहन, मेघ, वाकाटक, गुप्त, राजर्षि तुल्य, पर्वत द्वारक, नल, सरमपुरी, पांडुवंश या सोमवार, पंडव वंश, बाणभट्ट, कलचुरी वंश के शासकों का शासन रहा है। क्षेत्र के इन शासकों के राज्य के समय के अभिलेख, सिक्के, ताम्रपत्र, पुरातत्वीय महत्व के साक्ष्य उपलब्ध हैं। मीन्स आर्कियोलॉजिकल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस यहाँ पर पाए गए हैं। छत्तीसगढ़ में जो कलचुरी वंश है इसका शासनकाल सर्वाधिक लंबा रहा है। ठीक है, छत्तीसगढ़ के कलचुरी वंश का काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल है यहाँ पर और काफ़ी लंबा समय रहा है। छत्तीसगढ़ के इतिहास में काफ़ी लंबा समय कलचुरी वंश के इतिहास पढ़ने में बिताएँगे। ठीक है, बट यह लेक्चर rapid class है तो इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, बस आप लोगों को कुछ महत्वपूर्ण बातें बता दूंगा। ठीक है, महाशिवगुप्त कन्नौज के हर्ष का समकालीन था। ये जो महाशिवगुप्त थे यह कन्नौज के हर्ष हर्षवर्धन का समकालीन था और इसके शासनकाल में जीपुर की बहुत उन्नति हुई। जीपुर छत्तीसगढ़ में एक स्थान है। इसके शासनकाल को दक्षिण कौशल अथवा छत्तीसगढ़ के इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो क्वेश्चन ये आता है निम्नलिखित में से किन शासक या किस शासक के समय काल को छत्तीस छत्तीसगढ़ के इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा आपका महाशिवगुप्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। पूर्व पाषाण युग के औजार महानदी घाटी, महानदी घाटी कहाँ पर गिरती है? ठीक है, मतलब उसका फिनिश लाइन क्या है, तो आप बताइएगा कमेंट करके। बंगाल की खाड़ी या अरबियन सी है या फिर किसी नदी के ट्रिब्यूटरीज है महानदी, आप कमेंट करके बताइएगा। और महानदी में कौन सा डैम बना हुआ है और कौन सा प्रोजेक्ट है, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएँ। रायगढ़ जिले के सिंहपुर से प्राप्त हुए हैं, पूर्व पाषाण की बात कर रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद मध्य युग के लंबे फलक, मध्य पाषाण युग, ठीक है, पाषाण आप लिखना भूल गए थे, मध्य पाषाण, सॉरी ये थोड़ा सा गलती हो रही क्योंकि आ, खुद पीडीएफ नहीं बना पा रहे हैं, तो कोई नहीं है, मैं करेक्ट करता रहूँगा आप लोगों को, आप लोग परेशान ना हो, किसी को नुकसान नहीं होगा। मध्य पाषाण युग के लंबे फलक, अर्धचंद्राकार लघु पाषाण के औजार रायगढ़ जिले के रायगढ़ जिले के कबाड़ा पहाड़ से चित्रित शैलाश्रय के निकट से प्राप्त हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं उत्तर पाषाण युग के लघुकृत पाषाण, ठीक है, माइक्रोलिथ्स औजार महानदी घाटी बिलासपुर जिले के धनपुर तथा रायगढ़ जिले के सिंघनपुर के क्षेत्र शैल ग्रहों के निकट से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और नवपाषाण युग के औजार दुर्ग जिले के अर्जुनी, राजनंदगांव के जिले चितवा डोंगरी, रायगढ़ जिले के टेरम नामक स्थानों से प्राप्त हुए हैं। जगह का नाम भी आप लोगों को रटना होगा, ठीक है। देखिए नौ पाषाण युग की बात करेंगे तो नौ पाषाण क्वेश्चन कैसे आएगा, छत्तीसगढ़ में नौ पाषाण कालीन स्थल कौन कौन से हैं? आपको असर्शन रीजनिंग का नाम दे सकता है तो अर्जुनी का भी नाम दे देगा, चितवा डोंगरी का नाम दे देगा, टेरम का नाम दे देगा, और उसके बाद धनपुर का नाम दे देगा और सिंघनपुर का नाम दे देगा। और आपसे पूछ रहा है नौ पाषाण का, आपको एग्जैक्ट याद नहीं होगा तो फिर चीज़ें गलत हो जाएंगी। यह क्वेश्चन असर्शन रीजनिंग में काम आता है। तो नौ पाषाण का जो स्थल है वो अर्जुनी है, चितवा डोंगरी है और टेरम है। और इस समय की चित्रकला, गुफाओं में चित्रकारी करने की कला जानते थे। कब? नवपाषाण काल के जो लोग हैं वह चित्रकारी करना जानते थे। ये सब हम लोग जानते ही हैं, भीमबेटका वगैरह भी मिला है। तो आप लोग देखिए, कोई चीज़ अगर छत्तीसगढ़ के स्पेशल में याद ना हो तो यदि आप भारत के इतिहास में या भूगोल में ऐसी चीज़ें पढ़ रहे हैं तो जो सामान्य बातें होती हैं वो सभी पर ऑलमोस्ट लागू होती हैं। तो सामान्य बातों को आप लोग लागू करके भी चीज़ें कर सकते हैं। और मैं जल्दी ही जब लाइव क्लासेस आने लगेंगी थोड़े टाइम में, क्योंकि अभी बहुत कम बच्चे हैं। हाँ, एक लाइव क्लास एक मिनट आप लोगों को रोकता हूँ लेक्चर।
आप लोग दो मिनट मेरी इंपॉर्टेंट बात सुन लीजिए। लाइव लेक्चर इसलिए नहीं आ पा रहा है क्योंकि ज्वाइन सिर्फ ज्वाइन बटन कुछ ही बच्चे लिए हैं, जबकि हमारे ग्रुप को जो बाय किए वो करीब 20 लोग हो चुके हैं जो हमारे पेड मेंबर हैं। 20 लोग में से सिर्फ तीन बच्चियां हैं, जिसमें ऐश्वर्या, अनीता और एक बच्ची और उसका नाम नहीं याद आ रहा है। तो इन तीनों ने ही सिर्फ ज्वाइन बटन लिया है। तो मैं लाइव जाऊंगा मेंबर्स के लिए तो इन तीन को ही दिखेगा, तो कोई फ़ायदा नहीं तीन लोग ही देखें और ये भी आप बिजी हुए तो फिर कोई नहीं देख रहा हूँ, मैं और लाइव पे बोल रहा हूँ। तो इससे बेहतर था मैं रिकॉर्ड क्लासेस चलाता हूँ जब तक हमारी कम्युनिटी थोड़ी बड़ी नहीं हो जाती है, ठीक है। और तब तक मैं क्या करूँगा, यूट्यूब पे वीडियो अनपब्लिश रहेंगी और उसका लिंक सिर्फ और सिर्फ जो पेड मेंबर होंगे उन्हें कल से मिलेगा। तो यह वीडियो लास्ट वीडियो जो मुफ्त है सभी के लिए है, आज का टेस्ट और आज का वीडियो लेक्चर सभी के लिए मुफ्त है। उसके बाद आपका पैड होगा। तो जो बच्चे अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं और छत्तीसगढ़ का फॉर्म भरे हुए हैं और सिलेक्शन लेना चाहते हैं, पेपर फर्स्ट फर्स्ट उनका प्रिपेयर नहीं अच्छे से और समय नहीं कि वो किताब पढ़ पाएँ, वीडियो देख करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखिएगा, फिर वीडियो का आपको पीडीएफ मिल जाएगा और उसके बाद टेस्ट मिलेगा, और जो उसके बाद टेस्ट का भी, भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा विद आंसर एक्सप्लेनेशन। तो आपको क्या होगा, दो बार मैं ही रिवीजन करा रहा हूँ, आप वीडियो देख रहे हैं, फिर उसका पीडीएफ पढ़ रहे हैं और उसके बाद एक टेस्ट दे रहे हैं, फिर उसका आंसर मिल रहा है। तो आपको चीज़ें बार बार रिपीट हो जाएंगी, तो आपको मेमोराइज हो जाएंगी, मगअप करने की नीड नहीं रह जाएगी। There is no need of mug up, you just remember all things important, ठीक है। और मैं अपने कोच अपने माध्यम से भी आप लोगों का रिपीट करा दूंगा, तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो। अब इसका फीस बात कर देते हैं, जो बच्चे नए जुड़े इस वीडियो में और उन्हें बात कर देता हूँ। छत्तीसगढ़ का जो हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, ठीक है, टी एस प्लस हमारी क्लास, इनकी कंप्लीट फीस मैंने रख दिया है सेवन नाइन नाइन, ओनली सात सौ निन्यानवे रुपये। आपको इसे Paytm, Googlepay, PhonePe कुछ भी करना होगा और पेमेंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज्वाइन कैसे करना है टेस्ट सीरीज आपको डिस्क्रिप्शन में उसका डिटेल्स मिल जाएगी। जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए जल्दी कर लें, क्योंकि इसके इस वीडियो के बाद आप लोगों को फ्री लेक्चर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। चलिए, तो मैं यहाँ पर था आप लोगों का चित्रकारी मैंने करा दिया। उसके बाद पाषाण युग के पश्चात ताम्र और लौह युग आता है, ठीक है। ताम्र देखिए, अगर इंडिया में बात किया जाए तो हड़प्पा सभ्यता एक ताम्र, ठीक है, कांस्य युगीन सभ्यता थी, या ताम्र पाषाण ताम्रकालीन भी कह लें, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि मैं क्रोनोलॉजी समझा रहा हूँ, पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ हड़प्पा ताम्र ताम्रकालिक सभ्यता है, मैं कह रहा हूँ हड़प्पा एक कांस्य युगीन सभ्यता है, ब्रॉन्ज एज की सिविलाइजेशन है, बट ताम्र पाषाण आप कहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर जो बात कर रहा हूँ मैं, पाषाण के बाद आपका ताम्र आएगा, उसके बाद लौह आता है लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक है, लेटर वैदिक पीरियड एल वी पी में, ठीक है।
एक हजार ईसा पूर्व के आसपास हमारे यहाँ लौह पाया जाता है, लोहे का साक्ष्य मिलना शुरू होता है। ठीक है, दक्षिण कौशल क्षेत्र में इस काल की सामग्री का अभाव है। ठीक है, दक्षिण पाषाण की बात, ठीक है, और किंतु निकटवर्ती बालाघाट जिले, निकट, अब बालाघाट कहाँ है? बालाघाट मध्य प्रदेश का जिला है, कि गुजरिया नामक स्थान से तांबे के औजारों के एक बड़ा संग्रह प्राप्त हुआ है। ठीक है, ये ताम्र पाषाणकालीन सभ्यता की बात की जा रही है, ताम्र पाषाणकालीन समय। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे प्रागैतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिकल एरा में जो मनुष्य पर्वत कंदराओं में निवास करता था। प्री हिस्टोरिकल एरा में क्या होता था, जो मानव है, ह्यूमंस है, पर्वतों को काटते नहीं थे, जो प्राकृतिक तौर से नेचुरल कंदराएँ थी, केव थे, उस केव में मनुष्यों का निवास हुआ करता था। ठीक है, और तब उन, उसने इन शैलाश्रों में अनेक चित्र बनाए थे। रायगढ़ जिले के सिंघनपुर और तथा काबरा पहाड़ी के अंकित, ठीक है, काबरा पहाड़ी याद रखिएगा, सिंघनपुर के अंकित शैल चित्र इसके उदाहरण हैं। ये क्वेश्चन कई बार छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जा चुका है सिंघनपुर के बारे में। ठीक है, कहाँ पर? काबरा पहाड़ी, तो इसे आप याद रखिए, क्या है? शैल चित्र है। तथा अतः हाल के वर्षों में राजनांदगांव जिले में चितवा डोगरी, रायगढ़ जिले में बचनाझार, ओगना, कर्मागढ़, लेखाभाड़ा में शैल चित्रों की एक श्रृंखला प्राप्त होती है। ठीक है, और ये सब क्या है? प्री हिस्टोरिकल टाइम के हैं, प्रागैतिहासिक काल के हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। चीनी यात्री ह्वेन सांग, प्रसिद्ध यात्रियों का राजकुमार चीनी यात्री ह्वेन सांग 609 ईस्वी में दक्षिणी कौशल राज्य की यात्रा करता है। 609 एडी में चाइनीज ट्रेवलर ह्वेन सांग ने साउथ कौशल स्टेट के जो है ट्रेवलिंग कर, करता है यहाँ पर। उसके बाद औदक शतक नामक एक ग्रंथ के अनुसार महात्मा बुद्ध, इस ग्रंथ का नाम याद रखिएगा औदक शतक, ठीक है, औदक शतक नामक ग्रंथ के अनुसार महात्मा बुद्ध दक्षिणी कौशल राज्य आए थे तथा लगभग तीन माह यहाँ की राजधानी में उन्होंने प्रवास किया था। ठीक है, प्रवास का मतलब था माइग्रेट या इमिग्रेट करना। ठीक है, ऐसी जानकारी बौद्ध यात्री ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत से भी मिलती है। तो देखिए अब यहाँ पर ऑथेंटिक मान सकते हैं क्योंकि ह्वेनसांग के यात्रा विवरण को ऐतिहासिक रूप से हम स्वीकार करते हैं क्योंकि हमें पता है ह्वेनसांग आए थे और उसका हम कार्बन डेटिंग भी कर सकते हैं और उन्होंने तिथि रहित भी चीज़ें काफ़ी जानकारी दी है। तो ह्वेनसांग अगर लिख रहे हैं तो यह है कि ये कन्फर्म हो गया, महात्मा बुद्ध जो है दक्षिणी कौशल राज्य में गए थे और उसके सपोर्ट कर रहा है एक और स्रोत हमारा ऐतिहासिक स्रोत, हिस्टोरिकल सोर्स औदक शतक। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे वर्ष 1741 एडी को छत्तीसगढ़ के राजनीतिक इतिहास में परिवर्तन का काल माना जाता है। इस समय तक कलचुरी शासन छत्तीसगढ़ में पतन की कगार पर पहुँच चुका था। ठीक है, 1741 ईस्वी को 100 741 एडी को छत्तीसगढ़ के राजनीतिक इतिहास में परिवर्तन का काल माना जाता है और इस समय तक कलचुरी शासन छत्तीसगढ़ में पतन की कगार पर पहुँच चुका था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में भोसलों ने, ठीक है, रायपुर के कलचुरी राज्य का अंत कर नागपुर के भोसले, ठीक है, मराठा के जैसे थे सिंधिया ग्वालियर के, ठीक है, तो ऐसे मराठा अलग-अलग बटे हुए थे, बड़ौदा के गायकवाड़, ठीक है, तो यहाँ पर जो नागपुर के थे वो भोसले थे और इन्होंने अंत कर अपना प्रत्यक्ष शासन शुरू किया था, डायरेक्ट जो है कंट्रोलिंग शुरू किया था, डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन था मराठा का, ठीक है। और नागपुर के भोसले शासक राघोजी प्रथम ने राजकुमार बिंबाजी भोसला को यहाँ का शासक नियुक्त किया। उन्होंने रतनपुर को अपनी राजधानी बनाया था। किसने? बिंबाजी भोसला ने, ठीक है, रतनपुर को अपनी राजधानी बनाया था। नेक्स्ट क्या होता है, 6 जून 1830 ईस्वी को छत्तीसगढ़ का शासन नागपुर के शासक रघुराव जी वन को हस्तांतरित कर दिया गया। मराठाओं, मराठों की मित्रता अंग्रेजी शासन से बढ़ी, बढ़ी तो अठारह सौ चौवन एडी में छत्तीसगढ़ को अपने नियंत्रण में लेकर इसे कैप्टन एडमंड के अधीन जिला बना दिया गया। ठीक है, इस लाइन को मुझे लगता है कई बच्चे कंफ्यूज हुए होंगे, तो मैं इस लाइन को दोबारा बताता हूँ आपको। देखिए, 6 जून 1830 ईस्वी को छत्तीसगढ़ का जो शासन था, महाराष्ट्र के जो मराठा शासन साम्राज्य हुआ करता था, उसके एक ब्रांच थी नागपुर के भोसले, ठीक है। तो नागपुर के जो भोसले शासक, शासक थे रघुजी प्रथम, इन्हें जो है सत्ता हस्तांतरित कर गई 6 जून 1830 ईस्वी को। अब मराठों की मित्रता अंग्रेजी शासकों से बढ़ी, तो जब सभी को पता है बाद में जब मराठे हारते हैं और जैसे ग्वालियर के जो तो गद्दारी ही करते हैं देश के आज़ादी के साथ, तो ऐसे जो भोसले भी यहाँ पर करते हैं, अंग्रेजों से इनकी मित्रता बढ़ती है। और जो यहाँ पर भोसले होते हैं, इन्होंने अठारह सौ चौवन में छत्तीसगढ़ को अपने नियंत्रण में, छत्तीसगढ़ को अंग्रेजों को दे दिया और अंग्रेजों ने इसे नियंत्रण में लेकर के कैप्टन एडमंड के अधीन जिला घोषित कर दिया इसे छत्तीसगढ़ को, ठीक है।
आगे आपको डिटेल्स बताते रहेंगे। अठारह से लेकर के उन्नीस ईस्वी तक छत्तीसगढ़ ब्रिटिश शासन के अधीन रहा। अठारह से लेकर के उन्नीस ईस्वी तक छत्तीसगढ़ ब्रिटिश शासन के अधीन रहा और सन अठारह सौ सत्तावन में मेरठ से शुरू हुआ प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की चिंगारी छत्तीसगढ़ भी पहुँची और यहाँ पर सोना खान के जमींदार वीर नारायण सिंह, नाम देखिए बहुत किससे मैच करता है, कमेंट करिए किससे मैच करता है। सोना खान के जमींदार वीर नारायण सिंह, शायद ही आप लोगों ने इन्हें भारतीय इतिहास पढ़ते समय सुना हो, जैसे बिहार के इतिहास ना भी पढ़ें तब भी आप बाबू कुंवर सिंह को जानते हैं, बट यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ के थे सोना खान के जमींदार थे वीर नारायण सिंह, इन्होंने भी अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीय प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था। ठीक है, इस प्रकार वीर नारायण सिंह जो थे जमींदार थे, इन पर देशद्रोह का इन पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया। इन पर देशद्रोह का मुकदमा, माफी चाहेंगे स्क्रीन थोड़ी सी रोटेट हो गई थी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर वीर वीर नारायण सिंह पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया और 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। इस प्रकार वीर नारायण सिंह छत्तीसगढ़ के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी बने। तो ये भी परीक्षा के दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। छत्तीसगढ़ में, ठीक है, ये आपको कंप्लीट हो गया। छत्तीसगढ़ में हरिजनोद्धार कार्य का प्रारंभ पंडित हरिजनोद्धार, ठीक है, हरिजनों को जो हमारे शूद्र जातियाँ हैं उनके उद्धार कार्य का प्रारंभ सुंदर लाल शर्मा द्वारा 1917 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, हरिजनोद्धार। ठीक है, गांधी जी की प्रथम छत्तीसगढ़ यात्रा, गांधी जी की राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की प्रथम छत्तीसगढ़ यात्रा 20 से लेकर के 21 दिसंबर 1920 ईस्वी को हुई। गा देखिए रिपीट कर देते हैं, गांधी जी की प्रथम छत्तीसगढ़ यात्रा 20 से लेकर के 21 दिसंबर 1920 ईस्वी को हुई और गांधी जी की द्वितीय छत्तीसगढ़ यात्रा 22 से लेकर के 28 नवंबर 1933 ईस्वी तक हरिजनोद्धार से संबंधित थी। ठीक है, तो महात्मा गांधी जी भी पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का जो कार्य चल रहा था उस पर जो है सहयोग देते हैं महात्मा गांधी जी। ठीक है, संबंधित रहे हैं, तो आप ये भी याद रखें। इसलिए मैंने आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग परेशान ना हो।
15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश के स्वतंत्र होने के साथ ही मध्य प्रांत और छत्तीसगढ़ भी अलंकृत हो उठे, ये भी आजाद हो चुके वो उठे, ठीक है। 15 अगस्त को प्रातः मध्य प्रांत और बरार के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल ने नागपुर राजधानी के ऐतिहासिक सीताबार्डी के किले पर तिरंगा फहराया, ठीक है। चलिए, पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की पहली कल्पना पंडित सुंदरलाल शर्मा ने वर्ष 1918 ईस्वी में की थी। देखिए, रिपीट करता हूं, पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की पहली कल्पना पंडित सुंदरलाल शर्मा ने वर्ष 1918 ईस्वी में की। छत्तीसगढ़ राज्य के लिए किए गए विभिन्न आंदोलन की पूर्णाहुति वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे नाइनटीन नाइन्टी एट के लोकसभा चुनाव के दौरान हुए, जब छोटे राज्यों के पक्षधर माननीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने 14 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे के दिन अपने भाषण में छत्तीसगढ़ राज्य बनाने का वादा किया। उन्होंने वादा किया कि हमारी केंद्र में सरकार बनती है तो हम छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र राज्य बना देंगे, ठीक है। 25 जुलाई 2000 ईस्वी को लोकसभा में जिन तीन राज्यों के निर्माण हेतु विधेयक प्रस्तुत किए गए, उनमें एक विधेयक छत्तीसगढ़ के संबंधित मध्य प्रदेश पुनर्गठन विधेयक 2000 भी था। 1 नवंबर 2000 को भारतीय संघ के 26वें राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ राज्य अस्तित्व में आया। तो आप ये बताइए, आप लोग कमेंट करके दो, दो अन्य कौन से राज्य थे जिनका अस्तित्व 2000 में आया, आप कमेंट करके बताइए। अस्तित्व आया या किन दो अन्य राज्यों का निर्माण 2000 ईस्वी में किया गया, ठीक है। चलिए, और लास्ट निर्मित होने वाला राज्य कौन है, जम्मू कश्मीर या लद्दाख, आप क्रोनोलॉजी बताइएगा, ठीक है। मध्य प्रदेश से पृथक होकर छत्तीसगढ़ राज्य बनने पर उसके प्रथम राज्यपाल श्री दिनेश नंदन सहाय। अब देखिए, ये बात हो रही 2000 ईस्वी की। 2000 ईस्वी में जब छत्तीसगढ़ राज्य एक अलग स्टेट बना तो उसका राज्यपाल, प्रथम राज्यपाल श्री दिनेश नंदन सहाय बने और प्रथम मुख्यमंत्री श्री अजीत प्रमोद जोगी बने, ठीक है। प्रथम सीएम, फर्स्ट सीएम बने श्री अजीत प्रमोद जोगी और जो फर्स्ट गवर्नर थे आप छत्तीसगढ़ स्टेट वो श्री दिनेश नंदन थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं मराठा शासन, ठीक है।
1741 से लेकर के अठारह सौ चौवन ईस्वी तक मराठाओं का शासन रहा है। ठीक है, 1741 ईस्वी में छत्तीसगढ़ के राजनीतिक इतिहास में परिवर्तन का काल माना जाता है 1741 ईस्वी। ठीक है, क्यों? क्योंकि कलचुरी, जो कलचुरी वंश शासन था, इनका पतन हो गया था और केंद्रीय शक्ति का विघटन बहुत पहले ही आरंभ हो चुका था। और ठीक है, और जो छोटे-छोटे शासक राज्य थे, इनके जड़ें दिन प्रतिदिन खोखला बना रहे थे जो कलचुरी शासक थे। ऐसी स्थिति का लाभ उठा करके नागपुर के जो भोसले या हौसला या भोसले दोनों नाम प्रचलित हैं, कि सेनापति भास्कर पंत ने तीस हजार सैनिकों के साथ रतनपुर राज्य पर आक्रमण कर दिया। उस समय यहाँ रघुनाथ सिंह का शासन था, रतनपुर पर रघुनाथ सिंह का शासन था। ठीक है, और उनकी अवस्था ये साठ वर्ष थी। वे अपने एकमात्र पुत्र की मृत्यु के शोक में पीड़ित थे। अब कोई युवराज भी बचा नहीं था तथा युद्ध के तनिक के लिए तनिक भी तैयार ना थे। अतः इन्हें भास्कर पंत के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। भास्कर पंत ने रघुनाथ सिंह के आत्मसमर्पण के बाद यद्यप उनके साथ व्यक्तिगत क्रूरता का परिचय नहीं दिया, परंतु रतनपुर राज्य को आतंकित करने की दृष्टि से उसने वहां के निवासियों पर एक लाख रुपए का जुर्माना ठोक दिया तथा राजकोट का धन लूट लिया। ये राजकोट नहीं है, ये राजकोष है। ठीक है, राजकोष, राजकोष का धन लूट लिया। भास्कर पंत ने भोसला शासन के प्रतिनिधि के रूप में राजनाथ सिंह का रतनपुर पर शासन करने का अधिकार पुनः दे दिया, परंतु अपने स्वामी के हितों को देखभाल के लिए उसने वहां कुलीन गिर कल्याण गिरी नामक व्यक्ति की नियुक्ति की थी। एक व्यक्ति थे जो कि भोसले के प्रतिनिधि के रूप में, एजेंट के रूप में यहाँ पर, जैसे हमारा जो ब्रिटिश साम्राज्य है, रेजिडेंट नियुक्त करते थे, एक तरीके से मराठाओं का यह औपनिवेशीकरण था। ठीक है, मराठाओं की औपनिवेशिक नीति थी ये, तो एक तरीके से कह सकते हैं मराठाओं की औपनिवेशिक नीति के तहत कुली गिर को राजनाथ सिंह के ऊपर दृष्टि रखने के लिए या नियंत्रित रखने के लिए उसके दरबार में इन्हें नियुक्त किया गया था। कुलीनगिर या कल्याणगिरी इनका नाम था। वर्ष 1745 ईस्वी में रघुनाथ सिंह की मृत्यु हो गई और उसके बाद मोहन सिंह को रतनपुर नाम, रतनपुर राज्य का नया शासक नियुक्त किया गया। रतनपुर राज्य में मोहन सिंह का शासन वर्ष सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी तक चला और तब उसकी मृत्यु हुई। तब जब उसकी मृत्यु हुई तब सर्वप्रथम भोसला शासक ने वहां अपना प्रत्यक्ष शासन स्थापित किया, जिसके अनुसार राम जी का पुत्र बिंबा जी, राम जी प्रथम का पुत्र, ठीक है, बिंबाजी भोसला वहां का प्रथम मराठा शासक हुआ। इस प्रकार रतनपुर के कलचुरी राज्य को सदा सदा के लिए अंत हो गया। कब? सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी, one hundred, one thousand seven hundred fifty eight AD में कलचुरी वंश का पूर्णतः या समूल नष्ट हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं रायपुर राज्य का अंत। ये भी इंपॉर्टेंट कुछ दो तीन चीजें फैक्ट बता दे रहा हूँ। सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी में मराठा भास्कर पंत के रतनपुर राज्य पर आक्रमण के समय रायपुर राज्य में अमर सिंह का शासन था। अमर सिंह ने मराठों के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं की। वह 1750 ईस्वी में मराठों ने उसकी जीविका हेतु रजिम रायपुर पट्टन के परगने प्रदान किए, बदले में सात हजार रुपये वार्षिक भेंट लेकर उसे शासन से अलग कर दिया। ठीक है, तीन वर्ष बाद सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अमर सिंह की मृत्यु हो गई और उसका पुत्र शिवराज सिंह, शिवराज सिंह चौहान नहीं, शिवराज सिंह युवराज था, राज्य का उत्तराधिकारी बना। परंतु भोसले ने उत्तराधिकार से प्राप्त उसकी जागीरें छीन ली। किसकी? शिवराज सिंह का, चौहान मत लगाइएगा। और सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, सत्रह सौ सत्तावन जब प्लासी का युद्ध हो रहा था, में भोसले ने रायपुर के कलचुरी राज का अंत कर अपना प्रत्यक्ष शासन स्थापित किया और गुजारे के लिए शिवराज सिंह को पांच कर मुक्त गांव प्रदान किए। इस प्रकार रायपुर के कलचुरी राज्य का हमेशा के लिए अंत हो गया। चलिए अब बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट बात कुछ आ जा रही है यहाँ पर। मराठा जो शासन है उसका फोर स्टेजेज आती हैं, चार चरण या four stages. The Maratha administration four stage is, तो पहला है प्रत्यक्ष भोसला शासन, direct administration of Bhonsla 1758 to 1787 AD। ठीक है, उसके बाद बात करेंगे सूबा शासन, सूबा एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, 1787 टू 1818 एडी, सूबा शासन सत्रह सौ सत्तावन सतासी से अठारह सौ अट्ठासी, अठारह सौ अठारह एडी। ठीक है, ब्रिटिश संरक्षणाधीन मराठा शासन। अब क्या हो रहा है, यह ब्रिटिश क्या हुआ आप सभी को पता है। ठीक है, कैसी कैसी नीतियां ब्रिटिशों की रही है। लॉर्ड विलियम बेंटिक का इस समय शासन होता है और वह क्या करते हैं, मराठे शासन को अपने संरक्षणाधीन ले लेते हैं। तो ब्रिटिश संरक्षणाधीन मराठा जो शासन है 1818 से 1830 ईस्वी तक इनका शासन होता है। और नेक्स्ट हो जाएगा पुनः भोसला शासन 1830 से अठारह सौ चौवन एडी। ठीक है, तो ये चार चरण या फोर स्टेजेस हैं मराठा शासन की छत्तीसगढ़ में। ठीक है, ये छत्तीसगढ़ में बात कर रहे हैं, बार बार आप लोग ध्यान रखो, मराठा की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मराठा शासन का छत्तीसगढ़ में क्या स्वरूप रहा है उसकी बात हो रही है यहाँ पर।
नेक्स्ट आ जाइए, इंपॉर्टेंट बहुत चीजें हैं। बिंबाजी भोसला जो रघुवन के पुत्र थे, रघु जी उनके पुत्र थे बिंबाजी घोसला या भोसला, सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी द्वारा किए गए मुख्य कार्य रहे हैं। बिंबाजी ने रतनपुर और रायपुर का प्रशासनिक एकीकरण कर उसे छत्तीसगढ़ राज्य की संज्ञा दी थी, ठीक है। रतनपुर और रायपुर का प्रशासनिक एकीकरण कर रायपुर राज्य की संज्ञा दी थी। बिंबाजी ने नंदगांव और खुच्ची नामक दो नई जागीरों का निर्माण किया था, खुच्ची और नंदगांव। बिंबाजी ने रतनपुर में नियमित न्यायालय की व्यवस्था की थी। बिंबाजी ने राजस्व संबंधी लेखा तैयार करने का कार्य किया। बिंबाजी ने यहाँ विजयदशमी पर्व पर स्वर्ण दान पत्र देने की प्रथा प्रारंभ की। नेक्स्ट बात करेंगे तो यहाँ पर बिंबाजी ने मराठी भाषा, जिसकी लिपि क्या थी, मोडी, और उर्दू भाषा को प्रचलित करवाया। देखिए ये लिपि भी कई बार पूछी गई है, मराठा, मराठों की लिपि कौन सी थी, तो मोडी थी। बिंबाजी के रतनपुर को राम टेकड़ी पर एक भव्य राम मंदिर का निर्माण करवाया जो आज भी विद्यमान है। राम टेकड़ी का जो भव्य राम मंदिर है उसकी फोटो आपको लोगों पे दिख जाएगी। बिंबाजी ने रायपुर के प्रसिद्ध दूधाधारी मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया। इस प्रकार बिम-, बिंबाजी ने छत्तीसगढ़ की प्रजा को एक नई शासन पद्धति दी। बिंबाजी ने रायपुर के प्रसिद्ध दूधाधारी मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया और इस प्रकार बिंबाजी ने छत्तीसगढ़ की प्रजा को एक नई शासन पद्धति दी। ये नेक्स्ट पॉइंट था, यहाँ पर इन्होंने ऐड कर दिया, ये नेक्स्ट पॉइंट है, ठीक है। अब हो क्या रहा है, बिंबाजी ने छत्तीसगढ़ को एक नई शासन पद्धति दी थी। अब वो पद्धति पे डिटेल जाएंगे तो आपका लेक्चर बहुत लंबा होता चला जाएगा, वैसे भी बहुत लेक्चर लंबा ही जाएगा ये। छत्तीसगढ़ के प्रथम इतिहासकार, अभी भी क्वेश्चन आता है, छत्तीसगढ़ का प्रथम इतिहासकार कौन है, तो बाबू रेवाराम कायस्थ। बाबू रेवाराम कायस्थ जो है छत्तीसगढ़ के प्रथम इतिहासकार हैं। इनका समय काल रहा है 1850 से 1930 ईस्वी और इनकी पुस्तक का नाम है तवारीख हैहयवंशी राजाओं की, हैहयवंशी, ठीक है, राजाओं की हम शिवदत्त शास्त्री इतिहास समुच्चय नामक पुस्तक में दोनों ने बिंबाजी के शासन की प्रशंसा की है, क्योंकि जो बिंबाजी था यह काफी उदार शासक था, सभी का भला चाहता था, काफी प्रगतिशील शासक भी था, ठीक है। अभी तक तो हमने बात एक किया प्रत्यक्ष शासन में, और प्रत्यक्ष शासन में बिंबाजी एक इंपॉर्टेंट शासक थे जिन पे क्वेश्चंस आ सकता है, बाकी हैं और भी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं बहुत, बट सभी कवर कराना rapid class में पॉसिबल नहीं है, तो आप लोग थोड़ा मैनेज करिए। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट टाइप जो आपका नेक्स्ट स्टेज है सूबा शासन या सूबा सरकार। इसका समय काल है seventeen hundred to seventeen hundred eighty seven to eighteen hundred eighty eighteen, ठीक है, सत्रह सौ सत्तासी से अठारह सौ अठारह ईस्वी के बीच सूबा शासन का समय काल है। और इसके जो मुख्य शासक बात यहाँ करेंगे तो बेकोनजी भोसला, बेकोनजी भोसला सत्रह सौ सत्तासी से 1811 ईस्वी बीच रहते हैं। और हो क्या रहा है, ये बिंबा जी के एक्चुअली बिंबा जी का जब डेथ होती है मरणोपरांत भोसला राजकुमार थे ये बेकोम जी भोसला, और इन्हें छत्तीसगढ़ राज्य का जो है उत्तरदायित्व प्राप्त हुआ। और किंतु इन्होंने एक नई पद्धति अपनाई। एक ये क्या, रायपुर जो है नागपुर से ये शासन चलाने लगे और ये रतनपुर जाते नहीं थे, और अपने दर पे इन्होंने सूबेदारों की नियुक्ति करना शुरू कर दिया। और क्या हो रहा था, अब क्या हुआ, नागपुरी छत्तीसगढ़ की राजनीतिक गतिविधि का केंद्र बन गई और रतनपुर का राजनीतिक वैभव धूमिल हो गया, क्योंकि बेगम जी भोसला ने छत्तीसगढ़ के शासन को सूबेदार के माध्यम से चलाने का निश्चय किया और यहीं से सूबेदार छत्तीसगढ़ में सूबेदार को नियुक्त करने की परंपरा का सूत्रपात हुआ और भोसला राजकुमार के प्रतिनिधि के रूप में सूबेदार अपने मुख्यालय रतनपुर से छत्तीसगढ़ का शासन संचालित करने लगा। और इस बात को भी छत्तीसगढ़ में स्थापित एक नवीन व्यवस्था मराठों की उपनिवेशवादी नीति का परिचायक थी। मराठे क्या थे, अब वैसे भी चौथ सरदेशमुखी ये सब लेते ही रहते थे, आप लोग पता है सब चीज़ें। जब भारत का इतिहास पढ़ेंगे तो आपको पता है, यहाँ तो चीज़ें मैं डिटेल नहीं जाऊँगा, पर चौथ सरदेशमुखी उसी प्रकार से यहाँ पर भी इन्होंने एक औपनिवेशिक कॉलोनिकल पॉलिसी अपनाने का परिचय दिया या कॉलोनिकल पॉलिसी अडॉप्ट की और छत्तीसगढ़ में एक नई सूबेदारी प्रथा की स्थापना किया था। और भोसला शासन की इस नवीन पद्धति को सूबा शासन या सूबा सरकार, सूबा गवर्नेंस और सूबा गवर्नमेंट का नाम दिया गया है। और बेगम जी भोसला नागपुर के सत्ता संघर्ष में लिप्त रहे और 24 साल लंबे कार्यकाल में मात्र, ठीक है, मात्र तीन बार ही छत्तीसगढ़ के दौरे पर आए। जैसे हम आजकल हमारे नेता लोग हैं, जब अपने कंस्टिट्यूंसी से चुन लिए जाते हैं उसके बाद वो पाँच साल में एक ही बार दिखाई देते हैं, ठीक है, और उसके बाद ये दिखाई नहीं देते हैं। और फिर भी ये तो बेगम जी भोसला जो राजकुमार थे तीन बार आते थे चौबीस साल के कार्यकाल में, और पाँच साल से डिवाइड करते तो वो भी नहीं ठहरता, ठीक है। मतलब हमारा इतिहास ही ऐसा रहा है। छत्तीसगढ़ में सूबा शासन के संस्थापक बेगम जी भोसला की वर्ष 1811 ईस्वी में बनारस में डेथ हो गई थी, मृत्यु हो गई थी, ठीक है। अब इसके बाद इसी में देखिए सूबेदारी जो यहाँ पर व्यवस्था है उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उसे भी आप लोग देख लीजिए। इससे एक से दो क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में आपको देखने के मिलेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन मिनिमम, एक या दो क्वेश्चन भी हो सकता है, बट एक क्वेश्चन तो आना ही आना है नीचे आने वाले चार से पाँच मिनट के वीडियो में। तो आप इस वीडियो को देखें ही देखें और याद कर लें, देखें नहीं याद कर लें, मेमोराइज कर लें, मगअप कर लें, रट डालें, चाट डालें, अचार बना के खा जाएं, बट कैसे भी करके रटे इसे, ठीक है।
होता है ना चटनी आप जो है दही में मिलाकर नमक के साथ चाट जाइए इसे, बट आपको याद करना चाहिए। सूबा शासन के दौरान छत्तीसगढ़ के लिए नियुक्त जो सूबेदार हैं वह रहे हैं महिपति राव दिनकर। उनका समय काल भी आप लोग याद रखें, सत्रह सौ सत्तासी से सत्रह सौ नब्बे। आप लोगों ने सभी देखा, यू, अभी यूजीसी के कुछ बच्चे बता रहे थे, यूपीपीएससी का मैंने खुद में पेपर दिया, क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजी सभी कमीशन पूछने लगे हैं, ठीक है। तो ऐसे में आप लोग क्रोनोलॉजी के लिए ईयर भी थोड़ा सा ध्यान रखें। महिपत राव दिनकर सत्रह सौ सत्तासी से सत्रह सौ नब्बे ईस्वी पहले सूबेदार थे छत्तीसगढ़ के, मराठा पहले सूबेदार। शासन की सारी शक्तियां बिंबाजी की विधवा आनंदीबाई के हाथों में थी, आनंदीबाई के हाथों। और यूरोपीय यात्री फॉरेस्ट का छत्तीसगढ़ आगमन इसी के समय होता है, ठीक है। और नेक्स्ट सूबेदार आनंदीबाई की बात आप लोग को ना शायद नहीं जानते होंगे बहुत लोग, तो उसे याद रखें। ये क्या थी, बिंबाजी की विधवा थी। उसके बाद थे विट्ठल दिनकर, सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ छियासी में ये छत्तीसगढ़ का दूसरा सूबेदार था और छत्तीसगढ़ में परगना पद्धति की स्थापना किया था। परगना पद्धति में अलग से लेक्चर्स में जो है मैं बता दूंगा या फिर अपने कम्युनिटी टैब में डाल दूंगा छोटा सा बॉक्स बना करके। यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं लगा इसलिए मैंने यहाँ पर कंसीडर नहीं किया है। तो परगना पद्धति का जन्मदाता कौन है, ये क्वेश्चन आ जाता है, विट्ठल दिनकर थे। और यूरोपीय यात्री कैप्टन ब्लांट का छत्तीसगढ़ आमन आगमन किस सूबेदार के समय काल में हुआ है? सूबेदार और स्लैश करके राजा दे देता है, ठीक है। तो आप लोग कंफ्यूज ना हो, सूबेदार या स्लैश करके राजा भी आता है परीक्षा में। तो कैप्टन ब्लांट, ब्लांट किसके समय काल में आए थे? विट्ठल दिनकर। और फॉरेस्ट किसके समय में आया था? महिपत राव दिनकर, ठीक है। भवानी कालू का जो समय काल है सत्रह सौ छियानवे से सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी, छत्तीसगढ़ का तीसरा सूबेदार है और इसका समय काल में कोई इंपॉर्टेंट घटनाएं नहीं हुई, बहुत कम समय काल इसका रहा है। उसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे गोविंद केशव गोविंद सत्रह सौ सत्तानवे से लेकर के अठारह सौ आठ ईस्वी सर्वाधिक अवधि तक छत्तीसगढ़ का सूबेदार रहा है, सबसे अधिक समय तक। और यूरो, यूरोपीय यात्री की बुक का की बुक, ठीक है, इनका जो है छत्तीसगढ़ में आगमन होता है। और इसके बाद इंपॉर्टेंट चीजें हैं की बुक, और इसके बाद की बुक नहीं है, ये इन्होंने गलत लिखा, मुझे वही इसलिए याद आ रहा था, कोल ब्रुक है, सॉरी कोल ब्रुक, आप लोग इसे ध्यान रखें। मैं दूसरा पेन चेंज करके भी लिख दे रहा हूँ जिससे कि आप लोगों को याद हो जाए चीज़ें, ठीक है। तो इसका नाम है कोल ब्रुक, ठीक है, ये कोल ब्रुक है, यहाँ देखिए कोल कोलब्रुक, ठीक है, कोलब्रुक नाम का यूरोपीय यात्री थी, इनका आगमन होता है केशव गोविंद के समय में। और कैप्टन ब्लांड का जो आगमन होता है विट्ठल दिनकर के समय में होता है। और फॉरेस्टर का जो समय यात्रा करते हैं यूरोपीय यात्री, उनका समयकाल होता है महिपत राव दिनकर। इसका मैचिंग करने का आपको क्वेश्चन में देखने को मिल सकता है। बीकोजी और दिरो कुलुकर जो थे, इनका शासनकाल काफी कम समय का रहा है, अल्पकालिक है, तो इनका इंपॉर्टेंट इनका भी नहीं है, कोई फैक्ट नहीं है। बीकाजी गोपाल 1809 से 1817 ईस्वी पिंडारियों का उपद्रव होता है। छत्तीसगढ़ के वायसराय वेंकोजी भोसला की मृत्यु में नए वायसराय, जो नए वायसराय आते हैं, अप्पा साहब द्वारा बीकाजी गोपाल से अधिक राशि की मांग करते हैं। बीकाजी गोपाल द्वारा असमर्थता प्रकट करने पर उसे सूबेदार पद से हटा दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सुखाराम, तीन माह तक रहा ये शासन इसका। 1817 ईस्वी में असंतुष्ट किसानों द्वारा इसे गोली मार दी जाती है, ठीक है। और सीताराम टटिया 1817 ईस्वी में मात्र छह माह का इसका छत्तीसगढ़ का सूबेदार आता है। इसके बाद था यादवराव दिनकर, यादवराव दिवाकर, सॉरी दिनकर नहीं, यादवराव दिवाकर 1817 से 1818 ईस्वी छत्तीसगढ़ का अंतिम सूबेदार था। ये हो गया दो तरीके के मराठा प्रशासन छत्तीसगढ़ में। अब तीसरी बात करते हैं यहाँ पर, ब्रिटिश संरक्षणाधीन मराठा शासन 1818 से 1830 ईस्वी, कैप्टन एडमंड 1818 ईस्वी में जो है इनकी नियुक्ति होती है। और कैप्टन एडमंड छत्तीसगढ़ के लिए प्रथम ब्रिटिश अधीक्षक के रूप में नियुक्त किए गए थे, परंतु वे अधिक समय पर नहीं बने रह सके और ब्रिटिश शासन के प्रथम अधिकारी होने के कारण इनकी सारी शक्ति छत्तीसगढ़ में शांति व्यवस्था स्थापित करने में लगी रही। इसके शासनकाल के प्रमुख घटनाओं में छत्तीसगढ़ में डोंगरा के जमींदार द्वारा अंग्रेजी शासन के विरुद्ध विद्रोह किया गया था, ये आप लोग याद रख सकते हैं। डोंगरा के जो जमींदार थे अंग्रेजों के विरुद्ध पहला इन्होंने विरोध किया था, परंतु एडमंड ने उस पर नियंत्रण कर लिया और इस घटना कुछ दिन पश्चात ही एडमंड की मृत्यु हो गई। इसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं एगनूर। एगनूर जो थे अठारह सौ अट्ठारह से अट्ठाईस अठारह सौ पच्चीस ईस्वी तक इनका जो है समयकाल होता है। और कैप्टन एडमंड के बाद एग्न्यू छत्तीसगढ़ के अधीक्षक बनाए गए और एग्न्यू ने छत्तीसगढ़ के संदर्भ में एक पुस्तक भी लिखी है और उनके द्वारा लिखी गई यह पुस्तक एकमात्र ऐसी पुस्तक है जो उस काल से संबंधित मौलिक और आधिकारिक जानकारी प्रदान करती है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज देख लीजिए, रतनपुर के स्थान पर इन्होंने रायपुर को छत्तीसगढ़ की राजधानी बनाया था। काफी बुद्धिजीवी थे एंगेनू और काफी लंबे समय तक छत्तीसगढ़ में रहे हैं और जिस कारण से इनका समयकाल काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और छत्तीसगढ़ की राजधानी इन्होंने रायपुर को बनाया जो कि वर्तमान में भी है, 1818 ईस्वी मनाया था। और शासन का दायित्व ग्रहण करने के बाद एंग्यू ने एंगेन्यू ने जो पहला महत्वपूर्ण परिवर्तन किया वह था छत्तीसगढ़ की राजधानी में परिवर्तन, ठीक है।
चलिए तो वही बात रिपीट होगी यहाँ पर। कैप्टन हंटर 1825 ईस्वी में अधीक्षक पद पर नियुक्त किए गए और इनके संबंध में ज़्यादा जानकारी तो मिली नहीं है। और हुआ क्या था, एग्नू ने त्यागपत्र दे दिया था, रिजाइन दे दिया था। क्यों रिजाइन दिया था पता नहीं है और कहीं डिटेल मुझे मिली नहीं है, किसी की जानकारी हो तो कमेंट कर सकते हैं। सैंडिस ने 1825 से 1828 ईस्वी में इनकी नियुक्ति होती है सैंडिस, और कैप्टन हंटर के बाद सैंडिस छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष बनाए जाते हैं और वे पहले नागपुर घुड़सवार सेना के सैनिक अधिकारी रह चुके थे। सैंडिस के शासनकाल में एक महत्वपूर्ण घटना 13 दिसंबर 1826 ईस्वी की संधि थी, जो अंग्रेजी, अंग्रेजों और रघु जी तृतीय के वयस्क होने के बाद संपन्न हुई थी। रघुजी तृतीय, ठीक है। इस संधि के अनुसार अंग्रेजों और रघुजी तृतीय के बीच नए संबंध की स्थापना हुई, जिसके अनुसार नागपुर जिले का शासन प्रयोग के तौर पर रघुजी के अधिकार में, रघुजी तृतीय के अधिकार में रखा गया। इस संधि से छत्तीसगढ़ का शासन अप्रभावित रहा और वहां अंग्रेजों का नियंत्रण पूर्ववत जारी रहा। सैंडिस का दूसरा महत्वपूर्ण कार्य छत्तीसगढ़ में अंग्रेजी वर्ष के जारी करना था, ग्रेगोरियन कैलेंडर को जारी करना था। इसके अतिरिक्त पहली बार अंग्रेजी भाषा को सरकारी कामकाज का माध्यम बनाया गया, बनाया गया और सैंडिस के कार्यकाल में छत्तीसगढ़ में तहु तहुतारी व्यवस्था का आरंभ हुआ। तो एग्जाम में ये भी पूछ सकता है तहुतारी व्यवस्था का आरंभ किसके समयकाल में हुआ था। इसके बाद बात करेंगे बिलिंकन्स एंड क्राफर्ड की। 1828 से 1830 ईस्वी में इनका समयकाल है और इन लोगों का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल है नहीं, इसलिए इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। किसी पढ़ना तो पॉज करके पढ़ सकता है या पीडीएफ आप लोगों को मिली जाएगी। पुनः भोसला शासन 1830 से अठारह सौ अठारह सौ चौवन ईस्वी, रघुजी तृतीय 26 जून 1830 से 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन ईस्वी के बीच इनका समयकाल होता है। पुनः भोसला शासन के दौरान छत्तीसगढ़ के लिए नियुक्त जिलेदार ये थे और कृष्णराव अप्पा छत्तीसगढ़ का प्रथम जिलेदार था। अमृत राव जो थे सरुद्दीन सरकारी राशि के गबन के आरोप में पदच्युत होने वाला जिलेदार था। दुर्गा प्रसाद, इटवकू राव, सखाराम बापू, ये सब जिलेदार हैं, ठीक है, जो नियुक्त हो रहे हैं जिलेदार उनकी बात कर रहा हूँ। पुनः भोसला शासन में ये सब जिलेदारों का नाम है, क्रोनोलॉजी लगाना आप भूल गए हैं वो सब। सखाराम के बाद गोविंद राव, गोपाल राव छत्तीसगढ़ का अंतिम जिलादार होता है, ठीक है। इसे भी आप लोग एक बार याद कर लें। मैं चलिए रिपीट कर देता हूँ पूरा। कृष्ण राव अप्पा, अमृत राव, सर सदरुद्दीन, ये मुस्लिम हैं इसलिए आप लोग ज़्यादा याद रखें। दुर्गा प्रसाद, इंटूक राव, सखाराम बापू, गोविंद राव, गोपाल राव, ठीक है। और जब राव हैं तो आप लोगों को देखना नहीं कि ये जो है मराठा होंगे, बाकी सदरुद्दीन और दुर्गा प्रसाद को और सखाराम बापू को याद करें। बापू सखाराम वो है ना सखाराम स्कूटर, उसका क्या नाम, भिड़े मास्टर का, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तो जो लोग देखते होंगे वो भी मराठा है, तो आप वहाँ से कोरिलेट कर सकते हैं कि मराठी चीज़ ही होगी ये, ठीक है। ब्रिटिश शासन की बात करेंगे अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, ठीक है। नागपुर के भोसले शासक रघुजी तृतीय के रघुजी तृतीय के निशांत होने के कारण नागपुर राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में विलय करने का निश्चय किया गया मार्च अठारह सौ चौवन ईस्वी में। नागपुर राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य का अंग बना लिया गया। यद्यप रघुजी की तृतीय की मृत्यु के पश्चात ब्रिटिश रेजिडेंट ने 11 दिसंबर अठारह सौ तिरपन को ही राज्य का प्रशासन अपने हाथों में ले लिया था, ठीक है। और इसमें होता क्या है, छत्तीसगढ़ का जो साम्राज्य होता है ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाता है। और छत्तीसगढ़ के अंतिम मराठा जिलेदार गोपाल राव ने 1 फरवरी 1855 को ब्रिटिश शासन के प्रतिनिधि को अपना शासन सौंप दिया, ठीक है, अपना चार्ज सौंप दिया या आत्मसमर्पण कर दिया, जो भी चीजें आप कह सकते हैं। ब्रिटिश सरकार की ओर से छत्तीसगढ़ शासन के लिए एक डिप्टी कमिश्नर की नियुक्ति की गई। चार्ल्स सी एलियट छत्तीसगढ़ के प्रथम डिप्टी कमिश्नर बनाए गए। तो क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का, छत्तीसगढ़ के प्रथम डिप्टी कमिश्नर कौन थे? तो चार्ल्स सी एलियट थे। इस प्रकार अठारह सौ चौवन ईस्वी में छत्तीसगढ़ में अंग्रेजी राज की स्थापना हुई और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक कायम रही, ठीक है। ब्रिटिश शासन के अधीन छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए उठाए गए कदम। अठारह सौ पचासी पचपन में ब्रिटिश शासन आरंभ होने के समय से छत्तीसगढ़ को एक जिले का दर्जा दिया गया था, जिसका मुख्य अधिकारी क्या होता है, डिप्टी कमिश्नर कहलाते थे। और डिप्टी कमिश्नर को प्रशासन कार्य में सहयोग देने के लिए एक सहायक कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर की यहाँ नियुक्ति की गई थी। और उसके अलावा अतिरिक्त कमिश्नरों की नियुक्ति की गई थी, डीएसपी वगैरह की प्रदान किया गया था, जो भारतीयों के लिए सुरक्षित था। जो अतिरिक्त सहायक कमिश्नर थे वो भारतीय के लिए सुरक्षित था, रिजर्व था, ठीक है। इसीलिए भूतपूर्व मराठा जिलेदार गोपाल राव और मोहिबुल हसन को क्रमशः बिलासपुर और रा-, रायपुर में अतिरिक्त सहायक कमिश्नर नियुक्त किया गया। इस प्रकार छत्तीसगढ़ क्षेत्र के शासन प्रशासन के लिए ब्रिटिश सरकार ने नवीन पदों का सृजन किया। उसका नाम क्या था? सहायक कमिश्नर, ठीक है, और डिप्टी कमिश्नर, और उसके बाद आपका यहाँ पर हो गया सहायक कमि-, अतिरिक्त सहायक कमिश्नर, ठीक है, और सहायक कमिश्नर, तीन चीजें हैं। छत्तीसगढ़ के डिप्टी कमिश्नर ने छत्तीसगढ़ में तहसीलदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया, जो आज भी जारी है। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ जिले को तीन जिलों तहसीलों रायपुर, रायपुर, धमतरी, रतनपुर में बांटा गया, ठीक है। अब देखिए जो छत्तीसगढ़ के डिप्टी कमिश्नर थे, इन्होंने छत्तीसगढ़ के तहसील को तहसीलदारी व्यवस्था के अंतर्गत लागू किया। जो जिला होता है, आज भी आपको पता है जिले में तहसील होती है, ठीक है। जैसे अंबेडकर नगर की तहसील आलापुर है, जहाँ के रहने वाले मैं हूँ, तो यहाँ से एक तहसील होती है, एक जिले में तहसील ब्लॉक, तो तहसीलदारी व्यवस्था लागू किया और जो जिला था उसे तीन तहसीलों रायपुर, धमतरी और रतनपुर में बांट दिया। और तहसील का मुख्य अधिकारी तहसीलदार कहलाता था, जो जो कि आज भी कहलाता है। यह पद भारतीयों के लिए सुरक्षित था। तहसील का विभाजन परगना किया गया। परगना का मुख्य अधिकारी नायब तहसीलदार कहलाता था। यह भी पद भारतीयों के लिए सुरक्षित था। छत्तीसगढ़ में नियुक्त डिप्टी कमिश्नर को यह सलाह दी गई कि क्षेत्रीय प्रशासन को स्थानीय रीति रिवाज और परंपराओं को ध्यान में रखते हुए स्थापित किया जाए। ऐसे पूर्व सरकारी कर्मचारी जो ब्रिटिश शासन की सेवा करने की इच्छुक और सरकारी सेवक बनने की क्षमता रखते हों, को उनकी योग्यता अनुसार रिक्त स्थानों पर नियुक्त किया जाए। उसे यह भी कहा गया कि छत्तीसगढ़ क्षेत्र के असैनिक प्रशासन, मतलब जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की पुनर्रचना करते समय मराठा कालीन विभिन्न दफ्तरों का पुनर्जीवित ना करते हुए पंजाब की प्रशासनिक व्यवस्था जो पंजाब में उपयोगी प्रमाणित हो चुकी है को लागू किया जाए। मतलब जो मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था ब्रिटिशर्स का, उसे लागू किया जाए, ना कि मराठवाड़ा के प्रशासन को लागू किया जाए। 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ ईस्वी को नागपुर और उसके अधीनस्थ क्षेत्रों को मिलाकर एक केंद्रीय क्षेत्र का गठन किया गया, जिसे मध्य प्रांत का नाम दिया गया। मध्य प्रांत को एक चीफ कमिश्नर का अधीन रखा गया और प्रशासनिक दृष्टि से इसके दो भागों में बांटा गया। एक था नर्मदा सागर क्षेत्र और दूसरा था नागपुर क्षेत्र। नागपुर क्षेत्र के अंतर्गत ही रायपुर, बस्तर और करौंद को रखा गया था, ठीक है, नागपुर क्षेत्र के अंतर्गत। और अठारह सौ बासठ ईस्वी में छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र संभाग कमिश्नरी का दर्जा दिया गया था अठारह सौ बासठ ईस्वी में, और वहां एक कमिश्नर की नियुक्ति की गई। और इस समय बिलासपुर को मध्य प्रांत में शामिल किया गया। छत्तीसगढ़ को तीन जिलों रायपुर, बिलासपुर और जबलपुर में बांटा गया और छत्तीसगढ़ संभाग का मुख्यालय राजधानी रायपुर को रखा गया, ठीक है। इसके बाद इसके बाद 1905 ईस्वी तक ब्रिटिश संभाग की प्रशासनिक व्यवस्था में कोई विशेष परिवर्तन नहीं किया गया अठारह सौ बासठ से 1905 ईस्वी तक। और 1905 ईस्वी में संबलपुर जिले में मिला दिया गया। 1905 ईस्वी में संबलपुर जिला बंगाल में मिला दिया गया और बदले में पांच रियासतों पांच रियासतों चांग, भाखर, कोरिया, सरगुजा, उदयपुर, जसपुर को बंगाल से लेकर मध्य प्रांत में मिला दिया गया। इस व्यवस्था के कारण छत्तीसगढ़ के प्रशासनिक व्यवस्था में वर्ष 1906 में जबकि बंगाल का विभाजन हो रहा था, लॉर्ड कर्जन उस समय गवर्नर थे, 1906 ईस्वी में जो नवीन परिवर्तन आया उसके अनुसार सरगुजा रियासत छत्तीसगढ़ के पास आ गई और छत्तीसगढ़ में तीन जिले रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग निर्मित किए। छत्तीसगढ़ संभाग का नाम यथावत जारी रहा। वीडियो जारी रहेगी, कुछ महत्वपूर्ण सूचना आप लोग उसे सुन लें। जो बच्चे टेस्ट ज्वाइन नहीं किए हैं, क्लास ज्वाइन नहीं किए वो ज्वाइन कर लें।
आपको पेमेंट कैसे करना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस वीडियो का पीडीएफ आपको कल मिलेगा। पहले आप लोग वीडियो देखें और जो देख लेते हैं उन्हीं को पीडीएफ मिलता है और जो हमारे पेड मेंबर्स हैं उन्हें मिलता है। तो और पेड मेंबर को से मैं एक एडवाइस देना चाहूँगा, आप लोग टेस्ट दिए बिना मेरे से चाहें कि मैं आपको आंसर दे दूं तो मैं आपको ना तो आंसर देने वाला हूं ना आपको एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं। क्यों? क्योंकि मुझे आप लोगों को सिलेक्शन चाहिए। ऐसा नहीं कि आप लोग सोचिए कि सात सौ निन्यानवे रुपये आप मुझे फीस दे दिए हैं तो मैं आपका जो आर्डर मानने के लिए बात दूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको फीस लिया हूँ मैं, आपको टेस्ट दे रहा हूँ, टेस्ट को आप लगाएंगे उसके बाद आपका कितना नंबर आया ये मुझे जानकारी होगी, तभी मैं आपके रिजल्ट में अपना ओपिनियन दे पाऊंगा और आपका रिजल्ट बाकायदा मैं दूंगा कि हाँ इतना आप क्वेश्चन सही किए हुए हैं। तो आप जब तक अटेम्प्ट नहीं करेंगे तब तक मैं आपको आंसर शीट देने वाला नहीं हूँ। एक दिन नहीं करेंगे नहीं मिलेगा, दो दिन नहीं करेंगे नहीं मिलेगा, और तीन दिन के नहीं मिलेगा उसके बाद तो आपको मिलेगा ही नहीं। तो इसलिए टेस्ट को बहुत सीरियस लें और टेस्ट दें। पैसा दे करके आपका सिलेक्शन नहीं होगा, पढ़ने से सिलेक्शन होगा। टेस्ट सीरीज लगाएं, उसके बाद मैंने आपको बार बार बताया वीडियो सुबह आ जाती है, आज एक दो दिन डिस्टर्ब हो गया क्योंकि अभी यूपी का एग्जाम था तो आज सुबह आठ बजे वीडियो नहीं आ पाया, बट जैसे ही अपलोड होती है आपको मिल जाएगी और उसके बाद टेस्ट सीरीज आपको टाइमली मिल जाया करेगी। तो टेस्ट सीरीज तो आठ बजे आ ही जाएगी कैसे भी करके, वीडियो में थोड़ा इधर उधर हो सकता है। और वीडियो के संबंध में एक और उपयोगी बात करना है, लाइव क्लासेस इसलिए नहीं ला पा रहे हैं क्योंकि लाइव क्लासेस या तो मैं पब्लिकली सबके लिए लेके आ जाऊँ, या फिर जो हमारे मेंबर्स मोनेटाइज वाले जो हमारे ज्वाइन बटन के कैंडिडेट उनके लिए लेके आऊँ। तो जो ज्वाइन बटन के वो सिर्फ तीन बच्चे हैं और उन तीन बच्चों के लिए मैं लेके आऊँगा तो हमारे जो और कैंडिडेट्स हैं उनका नुकसान हो जाएगा क्योंकि कई सारे बच्चों के पास रुपे कार्ड है, ठीक है, बीस लोगों में से सिर्फ तीन लोगों ने ज्वाइन किया और कई सारे पास रुपे कार्ड है तो पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं जो ज्वाइन बटन है। मैं उनसे कहा था उनतीस रुपये तीस रुपये का आपका खर्चा ज्वाइन बटन किसी भी करवा लीजिए आप, पर उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है। आप तीस रुपये का भी कहीं से ज्वाइन कर देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, एक महीने में आपको क्लास कंप्लीट हो जाएगी। बट आप लोग सीरियस नहीं लिए चीज़ों को। आप लोग चाहते हैं कि सर हमें जो व्हाट्सएप पर हर चीज़ प्रोवाइड कर दें, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा ना। टेस्ट सीरीज का आपको लिए फीस, फीस लिए और टेस्ट सीरीज साथ आपको क्लासेस मुफ्त दे रहे हैं, तो उसके लिए आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि थोड़ा सीरियस होकर के चीज़ों को देखें और ज्वाइन करें अधिक से अधिक। रुपए नहीं तो आपके घर में पड़ोस में दोस्त यार में होगा, तीस रुपये आप उससे जो उनके Paytm एटीएम कार्ड से लेकर के आप पेमेंट कर सकते थे यूट्यूब का, ठीक है। खैर चलिए कोई बात नहीं है, ज़्यादा आप लोग लेक्चर नहीं देंगे, तो बस इतना कहना है आप लोग टेस्ट सॉल्व करेंगे तभी आपको आंसर मिलेगा। और आज सुबह आपके वीडियो लेक्चर देखा तो इसका पीडीएफ आपको कल शाम को मिलेगा, और जो आज शाम को टेस्ट आप सॉल्व करेंगे इसका पीडीएफ आप जब टेस्ट देंगे उसके बाद मिलेगा, मतलब अगले दिन आठ बजे के बाद, ठीक है।
वीडियो देखने के लिए आप लोग घर धन्यवाद। या चैनल पर नया आए तो सब्सक्राइब कर लें और जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए वो ज्वाइन कर लें। मैं दोबारा रिपीट कर देना हूँ क्योंकि आज के बाद वीडियो में पब्लिक नहीं होगी, सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए वीडियो और हमारी टेस्ट सीरीज अवेलेबल होगी। तो आप बाद में मुझे मत कहिए कि सर मिल नहीं पाई। कई बच्चे अभी कल रात तक मैसेज कर रहे थे, एक बच्चा दिन में जो है बैंक में पैसा जमा करके आया, तो जो बैंक में जमा करके आया उनका डेडिकेशन देख के मुझे अच्छा लगा। तो आप लोग जितना डेडिकेशन डेडिकेट होंगे उतना मैं भी हूँ। अभी मैं इस समय इलाहाबाद में हूँ, मैं यहाँ से निकल नहीं पाया, फिर भी आप लोगों के लिए लेक्चर्स लेके आया कि कैसे भी करके मैनेज करके अभी दो बजे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। पर चीज़ें आप लोगों के लिए मैं करूँगा, आपसे ज़्यादा आपके ऊपर हार्ड वर्क करूँगा। कमिटमेंट किया हूँ तो कमिटमेंट को कैसे भी फुलफिल करूँगा। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अभी सहयोग करते रहें और इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।